महिलाओं का शम्शान जाना क्यों वर्जित है भाग दो पहला, कपाल क्रिया की प्रक्रिया में शव के सर पर तीन बार डंडा मारते हैं जो की एक महत्व पूर्ण प्रक्रिया है, लेकिन महिलाओं और बच्चों के दिमाद पर इसका बुरा असर पड़ सकता है और तो और शव के जलते समय शव अकड़ते हुए आवाज करता है जिससे औरते और बच्चे दर भी सकते हैं और उनकी रातों की नींद खराब हो सकती है दूसरा, शव को घर से ले जाने के बाद घर को साफ रखना और शुद्ध करना जरूरी होता है तो घर को पूरी विधी विधान से साफ करना महिलाय अच्छे से जानती है आगे बढ़ने से पहले भगवान विश्णू के लिए विडियो को लाइक जरूर कर दीजिए तीसरा, शम्शान घाट के वातावर्ण में कीटानों फैल जाते हैं और उड़कर शरीर के कोमल भाग में चिपक कर शरीर में बीमारियां पैदा करते हैं इसलिए घर में प्रवेश करने से पहले शरीर को नहलाना जरूरी है ताकि शरीर के कीटानू और नकारात्मक उर्जा घुल सके.